जय हिंद। जैसा कि आप लोगों को अवगत हो गया होगा कि मध्य प्रदेश सरकार एक नया नियम लाई है जिसमें किसी भी भूमि की रजिस्ट्री यानी कि आई जी आर एस यानी inspector general of registrar and stamp portal पर दर्ज होती है तो उसका नामांतरण के लिए डायरेक्ट प्रकरण दर्ज हो जाएगा और तहसील में पहुंच जाएगा। ये आप ये जो नियम आया है ये आम जनता के लिए बहुत ही अच्छा नियम है और इससे काफ़ी लाभ होने वाला है। इसके संबंध में पटवारी के द्वारा cyber tehsil two point ओ में Positive प्रतिवेदन तथा Negative प्रतिवेदन कैसे लगाना है इसी के बारे में देखने वाले हैं। जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN. ऐसे ही राजस्व विभाग से संबंधित इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें। जैसा कि यहाँ पर देखा जा रहा है कि cyber tehsil two point ओ की जो कार्यप्रणाली है किस लिए लागू करी गई है, इससे क्या क्या लाभ होने वाले हैं। तो सबसे पहले तो क्या है, अभी cyber tehsil जो वन पहले से चल रही थी जिसको अभी दो साल करीब हो गया है, उसमें क्या है, पूरा रकबा यदि किसी का विकृत होता था, किसी ने अपनी भूमि को पूरा का पूरा जितना उसका भूमि है, रकबा जितना है उस सर्वे नंबर का पूरा विकृत होता था, वो cyber tehsil वन के अंतर्गत आता था। लेकिन यदि उसमें से कुछ हिस्सा पार्शियल पार्ट्स यानी कि कुछ आंशिक हिस्सा ही विक्रय करता था तो वो है जो पुरानी प्रक्रिया होती थी तहसील में ऑफलाइन तरीके से फाइल दर्ज करना, प्रकरण दर्ज करना, आवेदन लगाना, उस सारी प्रक्रिया से करना पड़ता था। लेकिन अब cyber tehsil two point zero में जो आंशिक रकबा भी विकृत होता है, कुछ पार्ट्स भी सर्वे नंबर का विकृत होता, तो वो है cyber tehsil two point zero में आएगा। यानी कि अब दोनों cyber tehsil वन और cyber tehsil two point zero दोनों चलेंगे। जो पूरा रकबा बिकेगा वो cyber tehsil वन के अंतर्गत जाएगा और cyber tehsil आगे आंशिक रकबा बिकेगा वो cyber tehsil two point zero के अंतर्गत आएगा। इसमें क्या होगा कि अधिकतम आठ लाख से एवरेज नामांतरण निराकृत हो पाएंगे और cyber tehsil two point zero द्वारा स्वतः ही सूचना पत्र जारी हो जाएंगे, इश्तेहार जिसको विज्ञापन इश्तेहार भी जारी हो जाएंगे, पटवारी के पास प्रतिवेदन के लिए मेमो भी जाएगा और प्रथम उपस्थिति दिनांक भी यहाँ पर आ जाएगी। साथ ही साथ मोबाइल पर एस एम एस के माध्यम से क्रेता, विक्रेता, ग्रामवासी, पटवारी सभी को एस एम एस के माध्यम से सूचना भी भेजी जाएगी। दावा आपत्ति की लिंक सूचना पत्र के साथ एस एम एस से पक्षकार और ग्रामवासियों को प्रेषित की जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे ग्रामवासियों के पास कैसे जाएगी, ग्रामवासियों के फ़ोन नंबर कैसे तो लगते नहीं हैं। तो इस प्रकार की व्यवस्था करी गई है कि पी एम किसान और सी एम किसान योजना में उस ग्रामवासियों ने अपने फ़ोन नंबर ई के वाई सी के माध्यम से रजिस्टर कराए हैं, तो उन फ़ोन नंबरों को फैच करके उनके माध्यम से दावा आपत्ति के लिए लिंक जाएगा। साथ ही साथ पटवारी के सारा पोर्टल पर पटवारी प्रतिवेदन के लिए नक्शा ड्रॉप ऑनलाइन ही तैयार करके भेज दिया जाएगा, नक्शा बंटांकन भी साथ ही साथ कर दिया जाएगा। तो ये सारी प्रक्रिया थी जो cyber tehsil two point zero के अंतर्गत होने वाली है। अब पटवारी लॉगिन, पटवारी को किस प्रकार से, जैसे कि हमने वीडियो में बनाया है, इसके पहले भी एक वीडियो ओवरऑल ओवरव्यू के लिए आ चुका है इसी चैनल पर, लेकिन इस वीडियो में पटवारी को कैसे अपना प्रतिवेदन जमा करना है वही देखने वाले हैं। तो पटवारी अपना सारा वेब पोर्टल को लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद जैसे ही लॉगिन करेंगे तो उनको डैशबोर्ड पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, कंप्लायंस और ऐड कंप्लायंस। दो ऑप्शन ये नए यहाँ पे मॉड्यूल जोड़ दिए गए हैं। तो आप जैसे ही ऐड कंप्लायंस पर क्लिक करेंगे तो ऐड कंप्लायंस पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपके संबंधित ग्राम यहाँ पर आएंगे, तो उस ग्राम को आपने यहाँ से चुन लेना है। जैसे ही आप उस ग्राम को यहाँ पर चुनेंगे तो इस प्रकार से जो रिक्वेस्ट आई है वो रिक्वेस्ट यहाँ पर प्रदर्शित होगी, जिसमें एप्लीकेशन नंबर, प्रकरण क्रमांक, खसरा आईडी, खसरा का नंबर, जो ग्राम का कोड और स्टेटस जो अभी अंडर प्रोग्रेस में दिखाई देगा। तो ये चीज़ें आपको दिखाई देंगी। आपने क्या करना है, जो एप्लीकेशन नंबर है, एप्लीकेशन ब्लू कलर से आ रहा है, इस पर आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक और ऑप्शन खुल जाएगा, जिसमें फिर से एप्लीकेशन ग्राम खसरा आईडी ऊपर रहेगी और यहाँ पर मुख्यतः इस पर आपने काम करना है। ये दो रेडियो बटन यहाँ पर दिखाई देंगे। तो सबसे ऊपर वाला जो रेडियो बटन है वो Positive प्रतिवेदन के लिए है और नीचे वाला बटन Negative प्रतिवेदन के लिए है। तो Negative और Positive ये दो प्रतिवेदन आपको देना है, दोनों में से कोई एक देना है। तो अभी Positive प्रतिवेदन के संबंध में देख लेते हैं। Positive प्रतिवेदन से तात्पर्य है कि आप इस रिक्वेस्ट को आगे बढ़ाना चाहते हैं, यानी कि ऑनलाइन तरीके से किसी प्रकार की इसमें प्रॉब्लम नहीं है और ये आदेश हो जाए तो वह Positive प्रतिवेदन कहा जाएगा। यदि इस प्रकरण को रोकना है या दावा आपत्ति में लेना है तो इसको Negative प्रतिवेदन के तहत इसमें चीज़ें भरी जाएंगी। तो Positive प्रतिवेदन rcms, जैसे ही आप Positive प्रतिवेदन पर क्लिक करेंगे तो rcms के पीओ लॉगिन पर भी वह प्रदर्शित होगा। साथ ही साथ बंटांकन अमल करने के लिए वेब जीआईएस पर भी रीडायरेक्ट होगा, जहां पर आपने जैसे कि नामांतरण के लिए करते थे वो प्रक्रिया वहाँ से खुल शुरू हो जाएगी, वो Positive प्रतिवेदन पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से देखिए, जैसे कि आदेश अनुपालन वेब जी I S की I D पर आदेश अनुपालन में आप नामांतरण करते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर सीधे उसी पर डायरेक्ट हो जाएंगे। जब आप उसमें डायरेक्ट हो जाएंगे तो यहाँ पर देखिए जितने सर्वे नंबर हैं उस आवेदक के वो सारे सर्वे नंबर यहाँ पर दिखाई देते हैं। इस पर आप काम कर रहे हैं, इसको आप सारी चीज़ें आपको पता है। इस पर वीडियो भी पहले आया हुआ था जब आदेश अनुपालन है तो उसका भी लिंक मैं ऊपर आई बटन पर दे दूंगा। तो यहाँ से क्या करना है, आपने जो जो नंबर हैं वो उन सर्वे नंबरों को यहाँ पर जोड़ना होता है। यहाँ पर जोड़ने पे क्लिक करके और जो सर्वे नंबर में बटा बने हैं, कुछ पार्शियल हिस्सा जैसे कि लिया हुआ है तो इसके बंटांकन में आपने हिस्सा बनाना है। यदि दो हुए हैं तो एक बटे दो, तो वो सर्वे नंबर का बटे दो बनेंगे। अगर तीन हुए जितने भी बने हैं तो इस हिसाब से उसके बंटांकन करके आपने सर्वे नंबर को जोड़ते जाना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर जुड़ के आते जाएंगे। इन सर्वे नंबरों को जोड़ने के बाद यहाँ पर जो सारे नंबर जुड़ जाएंगे तो यहाँ डाटा सफलतापूर्वक सेव कर लिया है, इसको आपने सेव कर लेना है और उनके नाम डाल देना है पेन बटन से, जो जिस जिसका भी जिसने खरीदी गई है ज़मीन। इस प्रकार से ख़रीदने के बाद आपने उनके हिस्सा बना देना है, जैसे कि हमने अभी बताया हिस्सा बना देंगे। जैसे कि इसके दो हिस्से बने हुए हैं इन दो व्यक्तियों के, तो उनको यहाँ पे बना देना है। जैसे ही आप उनको यहाँ से बनाएंगे और सेव करेंगे तो ये डायरेक्ट, जैसे ही आप यहाँ से इनको सेव करेंगे और हिस्सा बांट देंगे, हिस्सा बांटने के बाद जब आप यहाँ से सेव करेंगे तो यह सीधा नक्शा बंटांकन यानी कि उसकी लाइन काटने के लिए आपको मैप पर लेके जाएगा। अब आपने जिसने भी ज़मीन खरीदी है, अभी तक क्या होता था कि हम उसका हिस्सा बना के कर देते थे लेकिन नक्शे में बंटांकन नहीं हो पाता था। तो अब रजिस्ट्री के साथ ही क्रेता विक्रेता को सुनिश्चित करना होगा कि कौन से तरफ का हिस्सा हमने बेचा है, किस तरफ के हिस्से पे अमल करना है। तो वो चीज़ें आपको अब रजिस्ट्री के साथ ही क्रेता विक्रेता को सुनिश्चित करनी होगी। तो पटवारी यहाँ से नक्शा में लाइन डाल देंगे। लाइन डालने की वही प्रक्रिया है। यदि ये सारे इसके टूल्स हैं, इस पर भी वीडियो चैनल पर मौजूद है, उसको मैं आई बटन पर दे दूंगा। तो सारी बहुत विस्तार से बहुत अच्छी तरीके से नक्शा बंटांकन का वो वीडियो डला हुआ है, आप उसमें किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने नक्शा डाल देना है। नक्शा जैसे ही आप यहाँ पे डाल देंगे, टिप्पणी में टिप्पणी में वो प्रकरण क्रमांक जो आया हुआ है वो प्रकरण क्रमांक यहाँ पर डाल देंगे और नक्शा सेव करें। नक्शा सेव करें के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर सेव करेंगे तो आवेदन संख्या इतना इतना करके सफलतापूर्वक जमा कर लिया गया है, इस प्रकार से मैसेज आ जाएगा। ये मैसेज आने के बाद ये पी ओ ऑर्डर यानी कि आपके तहसीलदार, नायब तहसीलदार, पीठासीन ऑफिसर्स के पास आपकी रिक्वेस्ट पहुंच जाएगी। तो ये था आपका Positive. ये प्रक्रिया आपने जब Positive बटन यानी कि ऊपर वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो Positive प्रतिवेदन कहलाएगा और Positive प्रतिवेदन इस तरीके से हो जाएगा। अब देख लेते हैं Negative प्रतिवेदन, जो कि Negative प्रतिवेदन आपने किस तरीके से देना है। जैसे ही आप नीचे वाले चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो Negative प्रतिवेदन के लिए जाएंगे। इसमें सात ऑप्शन दिए गए हैं जिनके आधार पर आप इस जो आदेश आपको प्राप्त हुआ है उसको रोक सकते हैं। जिसमें पहला है, दस्तावेज का निष्पादक वह व्यक्ति नहीं जिसके नाम भू अभिलेखों के धारण के तौर पर अभिलिखित है, यानी कि आपने क्रेता विक्रेता के अपने खसरा में नाम देखना है कि जिस व्यक्ति के नाम से ज़मीन है क्या उसी व्यक्ति ने उसको विकृत करी है कि नहीं, तो ये पहले ऑप्शन में आ जाएगा। संपूर्ण भूमि या उसका अंश भाग पूर्व से ही किसी अन्य व्यक्ति या संस्था को अंतरित हो चुका है, भू अभिलेखों में नामांतरण नहीं किया गया है। यदि पटवारी को ये जानकारी है कि यह रकबा पहले से ही विकृत हो गया है लेकिन इसका नामांतरण नहीं हुआ है, आपके संज्ञान में है, तो आप दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नंबर तीन, लिखित में मेरे पास उपलब्ध सूचना के अनुसार ऐसी भूमि के अंतरण पर रोक है या किसी अन्य प्रकार की, यानी कि तीसरे अंदर में आपको जानकारी है कि इस वाली भूमि पर किसी प्रकार की दावा आपत्ति चल रही है, कोई विवादित है या इस पर स्टे लगा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर तीन को सिलेक्ट करेंगे। नंबर चार, भूमि का अंतरणकर्ता आदिम जनजाति का है एवं भूमि की अंतरण आदि जनजाति से भिन्न है, यानी कि जो S T S T S T का नियम है कि एस टी का व्यक्ति दूसरे अन्य वर्ग के व्यक्ति को भूमि नहीं बेच सकता है, तो उस नियम के आधार पर यदि ऐसी आती है तो आप नंबर फोर को सिलेक्ट करेंगे। नंबर पाँच, भूमि देवस्थान भूमि की सेवा है अथवा भूदान यज्ञ नियम के अंतर्गत ये ये ऐसे करके धारा इतने के अंतर्गत भूमि स्वामी की है, यानी कि देवस्थान या सेवा भूमि की भूमि है तो उसको विकृत नहीं किया जा सकता है, इस प्रकार की यदि है तो उसको ऑप्शन नंबर फाइव के चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे। नंबर छः, भूमि भूअर्जन पुनर्वास पुनर्स्थापन प्रतिकर पारदर्शिता अधिनियम, इसके अंतर्गत यदि भूअर्जन के द्वारा भूमि को प्राप्त किया गया है पट्टे से प्राप्त की गई है, तो वह भूमि को आपने ऑप्शन नंबर छः पर क्लिक करके इसको करना है। और मृत भूमिधारी के समस्त उत्तराधिकारी को आवेदन में उल्लेख नहीं किया गया, छोड़े गए उत्तराधिकारी के नाम में संबंध। यदि कोई व्यक्ति खत्म हो गया है और उसके जो वैध वारिसान हैं उनको किसी को छोड़ दिया गया है और उसमें किसी प्रकार का विवाद चल रहा है, तो इस प्रकार के ऑप्शन को आपने सात में लेना है, ऑप्शन नंबर सात पर। अब बहुत सारी बहुत सारी ऐसी समस्याएं आती हैं जिन ये जो सात ऑप्शन में कवर नहीं हो रही हैं। तो अब आप कहेंगे तो ये वाला तो इसमें ऑप्शन दिया नहीं है तो मैं क्या सिलेक्ट करूंगा। तो आपने क्या करना है, यदि इन सात ऑप्शन में से यदि और कोई दूसरा ऑप्शन है तो आपने ये जो बॉक्स दिया गया है इस बॉक्स में वो है लिखना है, इस बॉक्स में लिखना है। और ये चूज फाइल, जो चूज फाइल है इसके अंतर्गत उससे संबंधित जो दस्तावेज हैं उसको यहाँ पे अपलोड करना है और फिर send to R M S कर देना है। जैसे ही आप सेंड टू R M S करेंगे तो वह आपके पी ओ I D पर चला जाएगा और ये दावा आपत्ति में फिर ऑफलाइन तरीके से इसको सुना जाएगा। जो भी आपने यहाँ पर Negative प्रतिवेदन दिया है उसको फिर दूसरे तरीके से लिया जाएगा। तो ये Negative प्रतिवेदन की प्रक्रिया यहाँ से इस तरीके से थी। तो Negative और Positive प्रतिवेदन किस प्रकार से पटवारी को देना है, ये दस दस दिवस का समय मिलेगा। जैसे ही आपके पास आईडी पर दिखाई देगा दस दिवस का समय मिलेगा। दस दिवस के अंतर्गत आपको प्रतिवेदन प्रस्तुत कर देना है। यदि दस दिवस के अंतर्गत नहीं मिलेगा तो आपको पहला रिमाइंडर मिलेगा तीन दिन के लिए। पटवारी को पहला रिमाइंडर तीन दिवस के लिए मिलेगा। उस तीन दिवस के अंतर्गत फिर आपको प्रतिवेदन दे देना है। तो यह जानकारी थी कि पटवारी को प्रतिवेदन, Positive प्रतिवेदन, Negative प्रतिवेदन किस प्रकार से देना है और यह प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है सात अगस्त से। इस प्रकार सात अगस्त के बाद, सात अगस्त दो हज़ार चौबीस के बाद जो भी रजिस्ट्रियां होंगी वो इस cyber tehsil two point zero के अंतर्गत आएंगी। तो यह वीडियो आपको कैसे लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करें और शेयर करें। इससे संबंधित और भी कोई अपडेट आती है तो आपको चैनल पर मिल जाए। Thank you for watching, have a nice day.